नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका आपके अपने विटूब चैनल हर्मसी की जानकारी में दोस्तों आज के इस विडियों में हम बात करेंगे इस विडियों के बारे में दोस्तों विटोड़कोक्षी टाबलेट के बारे में संपूर्ण जानकारी पाने के लिए इस विडियों को अंतर तक जरूर देखे दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इसके ब्रैंड नेम के बारे में यह टाबलेट आपको मेडिकल स्टोर्स पर किस नाम से मिलती है तो दोस्तों इसके कुछ फिमस ब्रैंड नेम है जैसे की विटोडी 90 टाबलेट निकोगजिया 90 बुटाफ्लाम टाबलेट इसके अलवा और भी ब्रैंड हो सकते है जो एरिया पूर डॉक्टर के अकॉर्डिन अलग-अलग हो सकते है दोस्तों अगर बात करें इसके यमार्पी के बादे में तो इसकी जो 90 मिलिग्राम की टाबलेट है वो अलगपक 15 रुपए पर टाबलेट से आती है यह जो इटोरोकॉक्सिल टाबलेट है यह एक नॉन स्टेरोडाइट एंटी इंप्राइमेंटरी क्लास की मेडिशन है बहुत ज़्यादा दर्व होता है व्यक्ति को चलने उठने में बहुत ज़्यादा दिकत होती है तब इस दवाई को डॉक्टर द्वारा दिया जाता है ऑस्टियो अर्थ्राइक्टिस और अंकिलोजिंग स्पॉंडी लाइक्टिस को ठीक करने के लिए भी इसका उप्योग किया जाता है एक्टियो डॉक्टि अर्थ्राइक्टिस को भी ठीक करने के लिए इसका उप्योग किया जाता है पोस्ट ऑपरेट्व डेंटल पेन मतलब ऑपरेशन के बाद में किसी व्यक्ति के दात में दर्व होता है तब भी डॉक्टर इस दावाई का उप्योग करते हैं दोस्तो यह इसके उप्योग है हो सकता है डॉक्टर अपने इक्स्प्रियंस के हिसाब से इसको ऑदर कंडिशन में भी प्रिस्क्राइब करें इसलिए हमेशा डॉक्टर के सला से ही इस टापेट का सेवन करना चाहिए दोस्तो अगर इसके साइड इपेट के बार में बात करें तो पेशन को उल्टी तथा मतली हो सकती है पेट खरब हो सकता है डाहरिया हो सकता है या फिर चकर आ सकते हैं यह कुछ इसके साइड इपेट है यह और इसके अलावा आपको कुछ साइड इपेट दिखाई देते है तो आप इस ट्राबलेट को लेना बन एंड करे हैं, और अपना डॉक्टर से संपत्थ करें ताकि आपको फर्दर प्रिट्मेट मेंग सके अगर इसके साब भाने के बारे में बात करें तो अगर किसी को इस दवा से अलर्जी है, अगर किसी को किटी डिसीज है या लिवर बिसीज है, अगर किसी को हट की समझ जा है, तो इस दवा को लेकर समय अपने डॉक्टर की सला जरूर ले, तो यह धी जांकरी इटरफोक्षिक ठापेट के बारे में, तो आज के इस विडियो म करने हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरू करें धन्यवाद